Hi guys, Assalamu alaikum. It's Maryam Adeel and welcome back to my YouTube channel. Guys, आज यहाँ इस वीडियो में मैं आपको एक D I Y night cream बताने जा रही हूँ। बिल्कुल नेचुरल होम रेमेडी है, एज़ यूजुअल मेरी हर वीडियो की तरह बहुत इफ़ेक्टिव ये Night Cream बनेगी, बहुत ज़बरदस्त इसका रिज़ल्ट है। तो चलें स्टार्ट करते हैं इसको बनाना। लेकिन इससे पहले अगर
आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से रेड बटन दबा के सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल को, और साथ ही बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। और अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा अपने फ्रेंड सर्कल में। तो यहाँ मैंने Milk cream ली हुई है, मैंने फ्रेश मिल्क की क्रीम ली है जो उसके ऊपर मलाई आ जाती है मिल्क के ऊपर, ये वो क्रीम है। आप चाहें और अगर आपके पास ये क्रीम अवेलेबल नहीं है तो आप टेट्रा पैक की क्रीम भी यूज़ कर सकते हैं। इसको मैं अच्छी तरह से मिक्स कर रही हूँ ताकि इसमें कोई लम्स ना रहें और अच्छे से क्रीमी फॉर्म में ये आ जाए।
मैंने Milk cream को बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है, अच्छी तरह से बीट कर लिया है। अब इसमें मैं बाकी के इंग्रेडिएंट मिक्स करूँगी। यहाँ मेरे पास मौजूद है एवियन की विटामिन ई कैप्सूल्स। यहाँ मेरे पास सिक्स हंड्रेड एम जी की कैप्सूल्स हैं विटामिन ई के। आपके पास अगर लूज़ में विटामिन ई है, ऑयल है, तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ मैं ये एक कैप्सूल इसमें ऐड करूँगी। आप अपनी स्किन और वेदर के हिसाब से इसमें विटामिन ई ऑयल की क्वांटिटी बढ़ा भी सकते हैं। कम से कम एक डालेंगे आप और ज़्यादा से ज़्यादा चार से पाँच भी कर सकते हैं। वो वेदर और स्किन के ऊपर डिपेंड करता है। अगर स्किन ज़्यादा डैमेज है तो आप विटामिन ई की क्वांटिटी आप बढ़ा लेंगे अपनी क्रीम में। अब यहाँ इस पर शामिल करने जा रही हूँ मैं अपना थर्ड इंग्रेडिएंट, यानी कि आलमंड ऑयल। आलमंड ऑयल आपकी स्किन के लिए बहुत बेनिफिशियल है। इसके अंदर भी विटामिन ई मौजूद होता है, इसलिए ये भी आपकी स्किन के डैमेज को रिपेयर करेगा और आपकी स्किन के लिए बहुत बेनिफिशियल है। रिंकल्स को दूर करेगा, डार्क स्पॉट्स को दूर करेगा। तो यहाँ मैंने half teaspoon sorry tablespoon almond oil लिया है। अब इसके बाद मैं फोर्थ इंग्रेडिएंट इसमें ऐड करने जा रही हूँ और वो है ऑलिव ऑयल। ऑलिव ऑयल आपके पास जो भी अवेलेबल है, अगर एक्स्ट्रा वर्जिन ऑलिव ऑयल आपके पास मौजूद है तो बहुत बेस्ट है, अदरवाइज़ आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं जो भी आपके पास अवेलेबल है। यहाँ एक टेबल स्पून मैंने ऑलिव ऑयल का यूज़ किया है। अब इसे मैं मिक्स करूँगी। अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद अब इसमें मैं ऐड करूँगी योगर्ट। बहुत बेनिफिशियल क्रीम है, आपका रंग को इन्हेंस करेगी, आपकी स्किन के टेक्सचर को स्मूथ करेगी, स्किन को इवन टोन करेगी, आपकी स्किन पर जितने भी फाइन लाइंस हैं, रिंकल्स हैं, उनको रिड्यूस करेगी। पिगमेंटेशन अगर स्किन पे है तो उनको बहुत हद तक रिड्यूस करेगी, बहुत लाइटर कर देगी। तो यहाँ मैंने तीन टेबल स्पून भर के इसमें योगर्ट का ऐड किया है और इसे मैं अब अच्छी तरीके से मिक्स करूँगी। जितने भी लम्स इसमें आ रहे हैं
उन्हें मैं डिज़ोल्व करूँगी, अच्छे से मिक्स करूँगी ताकि ये बहुत अच्छे से स्मूथ सी कंसिस्टेंसी में आ जाए, क्रीम के फॉर्म में आ जाए।
तो गाइस, यहाँ ये हमारी क्रीम बनके रेडी हो चुकी है। ये आप इसका टेक्सचर यहाँ चेक कर सकते हैं, क्रीमी फॉर्म में आई है। अभी छोटे छोटे से लम्स इसमें बाकी हैं, आप इसे अच्छे, अच्छे से और मिक्स कीजिएगा। आप यहाँ मिक्सर की हेल्प भी ले सकते हैं इसको मिक्स करने के लिए। तो ये क्रीम हमारी बनके रेडी हो चुकी है। इसका रेगुलर यूज़ आपकी स्किन को बहुत नरिश करेगा, स्किन के टेक्सचर को बहुत स्मूथ करेगा, फ्लॉलेस स्किन कर देगा आपकी। रेगुलर इसको अपनी स्किन पे अप्लाई कीजिएगा, ओवरनाइट लगे रहने दीजिएगा और मॉर्निंग में इसको वॉश कर लीजिएगा। तो यहाँ अब मैं इसको कंटेनर में स्टोर करने के लिए ट्रांसफ़र कर रही हूँ और ये रेफ्रिजरेटर में आपके four to five days easily stay कर सकती है। तो इसको बनाइए और अपनी रेगुलर रूटीन में इसको ऐड कीजिए और अपनी स्किन पे इसका मैजिक फील कीजिए। तो इसको लगाने से पहले अपने फेस को अच्छी तरह से आप वॉश कर लेंगे। मेरे इससे पहले वीडियो में मैंने योगर्ट एंड फिज का स्क्रब या फेस पैक जो बताया है, आप रेगुलर उसको भी यूज़ कीजिएगा। पहले आप उसे यूज़ करेंगे, उसको अपने फेस पे अप्लाई करके लाइटली जेंटली स्क्रब करेंगे और उसको अपने स्किन से रिमूव करके then ये क्रीम अपने फेस पे आप अप्लाई करेंगे। ओवरनाइट इसे स्टे करने देंगे अपने फेस पे और नेक्स्ट मॉर्निंग अब इसे वॉश कर लेंगे। तो फिज एंड योगर्ट का फेस पैक वीडियो मेरे चैनल पे पहले से अपलोड है, आप वहां से देख सकते हैं उसका यूज़ और उसको कैसे बनाना है। लेकिन अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखी है तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पोस्ट कर दूँगी और ऊपर दिए हुए I card पे भी वो मेंशन होगा, तो आप वहाँ से क्लिक करके वो वीडियो मेरी देख सकते हैं। तो यहाँ ये Night Cream हमारी बनके बिल्कुल रेडी है। इसको आप फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं अप टू फाइव डेज़ और इसको इस यूज़ आपको इसी तरह से करना है जिस तरह से और क्रीम्स आप अपने फेस पे अप्लाई करते हैं ओवरनाइट के लिए। ये फेस पे इसी तरह से स्प्रेड कर लेना अपने फेस पे, नेक पे, हैंड्स पे, लेग पे, जहाँ भी आपको अप्लाई करना है। अपने स्किन को फेयर करना है, स्मूथ करना है, स्किन के टेक्सचर को, डैमेज स्किन को रिपेयर करना है, वहाँ वहाँ आप इसे अप्लाई करेंगे और इसी तरीके से बिल्कुल अप्लाई करके लाइटली इसको मसाज करेंगे पहले अपने फेस पे और इसे इसी तरह से लगे रहने देंगे। इसे लगा रहने देंगे ओवरनाइट और नेक्स्ट मॉर्निंग इसे वॉश करेंगे। इसको अप्लाई करने के बाद ना ये कोई चिपचिप होगी और ना ही कोई क्रीसी फील होगी। बहुत अच्छा सा स्किन का टेक्सचर आपका हो जाएगा, बहुत सॉफ्ट स्किन हो जाएगी और साथ ही साथ आपकी स्किन को बहुत बेबी सॉफ्ट कर देगी, क्योंकि इसमें Milk cream ऐड की है और Milk cream आपकी स्किन को बहुत सॉफ्ट लुक देगी। आप इसे अपने लिप्स पे भी अप्लाई करेंगे, लिप्स की भी ड्राइनेस को ये दूर कर देगी। ठीक है, और अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। मेरी ये D I Y एक Night Cream आपको पसंद आए तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो गाइस, मिलती हूँ आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।